एक मित्र ने पूछा है, आत्मा किस प्रकार गर्भ का चुनाव करती है? कृपया इस विज्ञान को विस्तार से समझाने की अनुकंपा करें। आत्मा शब्द का कई अर्थों में प्रयोग होता है, इसलिए ठीक से समझ लो जरा। आत्मा आत्मा में भी भेद है। क्या भेद है? ब्रह्मलोक में, वर्ल्ड ऑफ क्रिएशन में बीजात्मा का सृजन होता है। सीड सोल कैसे होता है? ब्रह्मा जी क्या करते हैं, या ब्रह्मा जी के अंदर लाखों लोग काम कर रहे हैं, वे क्या कर रहे हैं? जो गॉड मैट्रिक्स है, जो सारा आकाश समझ लो ब्रह्मकण है, परमात्मा ही है। ओशो कहते हैं कि जिस दिन आकाश की चैतन्यता को जानोगे उसी दिन परमात्मा को जानोगे। ये सारा आकाश ब्रह्म है। Oshodhara में जब पंद्रहवें तल में आओगे तो उस समय जानोगे कि किस तरह ये ब्रह्म है। इसमें गॉड मैट्रिक्स है, इसमें से थोड़ा अंश लेके, जैसे कुम्हार है, वो क्या करता है, एक माटी और पानी दोनों को मिला के गिलावा तैयार करता है और उससे सारे बर्तन निर्मित करता है। तो ब्रह्मा जी सृष्टि का निर्माण, जीवन का निर्माण कैसे करते हैं? थोड़ा गॉड मैट्रिक्स लिया और ब्रह्म, इसकी प्रचुरता है, बस उनको कला मालूम है, तुम्हें हमें कला मालूम नहीं है। और फिर क्या करते हैं, इसी में ईथर भी है, ब्रह्मकण भी मौजूद है और ईथर भी मौजूद है। और अब तो वैज्ञानिक भी कहते हैं कि इस ये आकाश खाली नहीं है, कुछ दूर तक हवा है, लेकिन हवा भी तो पूरे ब्रह्मांड में हवा नहीं है, लेकिन पूरे ब्रह्मांड में भी सिग्नल जा रहा है, रेडियो सिग्नल जा रहे हैं। तो ये किस मीडियम से जा रहे हैं? वैज्ञानिक कह रहे हैं कि ईथर है, लेकिन उस ईथर को वैज्ञानिक अभी तक खोज नहीं पाए कि वो ईथर का स्वरूप क्या है। लेकिन संतों ने उस ईथर को जाना। वो ईथर क्या है? जो मरने के बाद जब यहाँ से जीवात्मा निकलती है तो उसमें आत्मा, उसमें सूक्ष्म शरीर होता है। अब तो डिजिटल कैमरा उसको फोटो ले रहे हैं, कुछ दिन तक तो पूरा स्वरूप दिखता है मृतात्मा का, लेकिन थोड़े दिनों के बाद वो चांद की तरह और में सिमट जाता है। पुराने कैमरे उसका फोटो नहीं ले सकते थे, लेकिन अब तो जो डिजिटल कैमराज है उसका फ़ोटो लिया जा रहा है। हम लोगों ने खुद ही कितने फोटोग्राफ्स लिए हैं। वह ईथर से बना होता है। जो सूक्ष्म शरीर है वो ईथर से बना होता है। वह ईथर कहाँ है? इस आकाश में ही भरा हुआ है, वो ईथर भी विद्यमान है। तो ब्रह्मलोक में क्या करते हैं? गॉड मैट्रिक्स अर्थात ब्रह्म कर लेकर और ईथर लेकर के, और आज की उपमा दे रहे हैं, इनक्यूबेटर में एक खास विधि से दोनों को मिला दिया जाता है और इस तरह बीजात्मा तैयार होती है, सीड सोल तैयार होती है। जैसे बच्चा पैदा होने के बाद कमज़ोर बच्चे इनक्यूबेटर में डाल दिए जाते हैं, तो कुछ दिन तक इनक्यूबेटर में डाला, वो बीजात्मा तैयार है। अब वो बीजात्मा किस कोटि की तैयार की गई? अब जैसे मान लो कि एक बहुत हाई क्वालिटी की बीजात्मा तैयार है तो मनुष्य योनि में भेजी जा सकती है, लेकिन अगर उसकी इतनी उच्च कोटि नहीं है, निम्न कोटि की है, तो चलो मेढक के लायक है तो मेढक के शरीर में मेढक के डाल दिया, चिड़िया की कोटि की है तो उसमें डाल दिया। तो क्या कहते हैं संत, क्या कहते थे कि एक लाख चौरासी हजार योनियों में से उसका गुजरते हुए एवोल्यूशन होता रहता है। लेकिन कोई ज़रूरी नहीं है कि तुम सब या हम सब उस एक लाख चौरासी हजार योनियों से सबको नहीं गुजरना होता है। एक योनि आई, फिर आ, थोड़ा डेवलपमेंट हुआ, फिर आगे की योनि, फिर आगे की योनि। हो सकता है कि बीस पच्चीस योनि को पार करते हुए तुम यहाँ आ गए हो, लेकिन ऐसा भी हो सकता है अब उनकी मौज है, सीधे एक तैयार किया कि अब सीधे मनुष्य योनि में डाल दे, ऐसा भी हो सकता है। तो वो बीजात्मा है। अब वो बीजात्मा अगर गर्भ में कहीं पहुंच गया धरती पर या किसी और प्लानेट में, तो फिर अब वो गर्भ में प्रवेश के बाद उसका नाम हो गया जीवात्मा, स्पिरिट उसका नाम हो गया स्पिरिट, और माँ के गर्भ में प्रवेश हुआ। अब यहाँ मृत्यु के बाद क्या होता है कि जो जीवात्मा होती है, जो गर्भ में प्रवेश हो गया, उसमें पांच तत्व होते हैं: पृथ्वी तत्व, जल तत्व, अग्नि तत्व, वायु तत्व और आकाश तत्व। आकाश तत्व के बारे में हमने बताया ईथर तत्व है, वो तो आकाश से चूंकि आता है इसलिए उसको आकाश तत्व कहते हैं, वरना है वो ईथर। तो माँ के गर्भ से उसको चार तत्व मिल गया, पृथ्वी, जल, अग्नि और वायु। और एक तत्व ऊपर से स्पिरिट आया, माँ के गर्भ में प्रवेश किया और वह जो गर्भ है वो जो अब जीव बन गया। क्या बन गया? जीव बन गया, जिसमें पांच तत्व है। तो बीजात्मा, बीजात्मा एक बार पहली बार बनी, अब आ गई माँ के गर्भ में, पांच तत्व हो गया, जीव बन गया। अब वो जीव जब कुछ समय जी करके फिर क्या होगा, वो उसकी मृत्यु हो जाएगी। तो चार तत्व यहीं छूट जाएंगे, पृथ्वी तत्व, जल तत्व, अग्नि तत्व, वायु तत्व, और केवल ईथर तत्व, केवल आकाश तत्व लेकर के वह आत्मा मृत्यु स्पिरिट वर्ल्ड में चली जाएगी। कुछ दिन रहेगी, विश्राम करेगी, टूट फूट होगी, उसकी मरम्मत होगी, वहाँ गैरेज में गाड़ी चली गई, और फिर अगला जन्म लेने के लिए फिर माँ के गर्भ में प्रवेश करेगी। और इस तरह ये खेल चलता रहता है और हर जन्म में हम कुछ सीखते हैं, हम विकसित होते हैं, और फिर विकसित होते होते अंतिम पाठ आनंद का और प्रेम का हम जानते हैं तो मोक्ष उपलब्ध होता है। और फिर हम वर्ल्ड ऑफ एनलाइटेंड वंस में चले जाते हैं, विष्णु लोक में चले जाते हैं, जहां अब हमारी इच्छा पर अब ये बात होती है कि हम जन्म में पुनः आए अथवा नहीं आए। तो तीन लोक हैं, ब्रह्मलोक जहाँ से बीजात्मा बनती है, जहाँ डिजाइन बनता है कि आदमी को पूंछ होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए, ये सब डिजाइन आदमी का, बंदर का, सब वहाँ बनता है। और उस डिजाइन के अनुसार बीजात्मा भी वहाँ तैयार होती है। और फिर क्या मैंने बताया, फिर जीव बना, मृत्यु के बाद कहाँ गए, शिवलोक में गए, वर्ल्ड ऑफ स्पिरिट्स में गए। और वर्ल्ड ऑफ स्पिरिट्स से आना जाना चलता रहता है, चलता रहता है। हर बार आते हो कुछ नया पाठ सीखते हो, और अंतिम पाठ आनंद और प्रेम को जब प्राप्त कर लेते हो तो मोक्ष, मुक्ति, परम पद उपलब्ध होता है। फिर वर्ल्ड ऑफ एनलाइटेंड वंस में जाते हो, विष्णु लोक में जाते हो, और वहाँ पर से कभी-कभी अपनी इच्छा के अनुसार अथवा वहाँ जो गवर्नर है भगवान विष्णु या संतों की इच्छा के अनुसार फिर से तुम धरती पर आते हो। ऐसा नहीं कि संत आते नहीं, संत भी आते हैं, मगर अपनी इच्छा के अनुसार आते जाते, इसलिए तो मुक्त हैं। अगर आने के लिए वो स्वतंत्र नहीं है तो किस बात के लिए मुक्त हैं। और ये सारा खेल इस तरह चलता रहता है। तो निश्चित रूप से ये सारा आयोजन इस तरह होता है। Let's acknowledge.